दोस्तो दोस्तो आज हम लोग कुछ रेलवे की मैज़ेदार बाते आपके साथ शेयर करेंगे। ये ऐसी चानकारिया है दोस्तो जो कहीं और आपको नहीं मिलेंगी। इसलिए दोस्तो आप इस मेडियो को पुरा देखिएगा और इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तो रेलवे की नियू अठारवी शताबदी में जेम्स वाट ने रखिए। उन्होंने पहला स्टीम इंजन मराया और लोगों को दिखाया और यह साबित किया कि लोहे के इंजन पे भी बैठके सफर किया जा सकता है। पूरी दुनिया में जो कारगो ट्रांस्पोरेशन होता है उसका 40% से जादा ट्रांस्पोरेशन ट्रेन के मात्यम से होता है। और ये ट्रांस्पोर्टेशन लगातार दिन प्रतिदी बढ़ता जा रहा है रेलवे के वील और रेलवे के ट्रेक के बीच पे थोड़ा सा गैप होता है यह गैप एक छोटे से डालर के बराबर होता है पतले डालर के बराबर होता है जिससे की पटरियों पे रेल आराम से दोड़ सके अमेरिका में रेल्वे की शुरात 1830 में हुई पहली बार यहाँ पे बिल्डिंग बनाये गया और रेल ट्रेक बिछाके रेल्वे इंजन को उस पर दोड़ाये गया दोस्तो 18 शताबगी के काफी पहले 16 शताबगी में भी रेल्वे का निर्माण किया जा चुका था वेगन वेव नाम से रेल्वे बनाये गया लेकिन यह सफल नहीं हो पाये थे जिसकी वज़ा से इनके सारे काम जाब को बंद कर दिया गया लंदन में दुनिया का पहला अंडर्ग्राउंड रेल्वे बनाये गया एक ऐसा रेल्वे ट्रैक था जो बहुत छोटा था और जब रेल इंजर से खुजरती थी तो पूरा धूबा बर जाता था बावजूद लोग इसे इतना चाहते थे कि कभी ये बंद नहीं किया गया दुनिया में इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रो मोटिव डीजर इंजर सबसे ज़्यादा बनाये जाता है दुनिया में सबसे बड़ा रेले इस्टेशन इंग्लेंड में है जो 600 मीटर लंबा है अमेरिका में पहली बार अमेरिका के इस्ट और वेस्ट कोस्टल एरिया को रेलेविट रेक्ट के मात्यम से जोड़ा गया 1930 में जब ग्रेट डिप्रेशर आया इस आर्थिक मंदी ने अमेरिका के रेलेविट शिस्टम को पूरीगरा से बर्बात कर गया वेलेविट